नेक्स्ट राउंड में हम पहुँचते हैं। हमने लास्ट क्लास में पढ़ा था मोटर कार के बारे में और आज हम पढ़ रहे हैं वही परक्विजिट जो Specified Employees के लिए टैक्सेबल होती हैं, लेकिन मोटर कार के अलावा और कौन कौन सी है परक्विजिट जो टैक्सेबल होती है, किसके लिए? Specified Employees के लिए। Specified Employees कौन होते हैं? Specified Employees वो होते हैं जो डायरेक्टर होते हैं या जिनके पास सब्सटेंशियल इंटरेस्ट होता है, मतलब 20% और more share in the equity shares, और जिनकी मॉनेटरी Salary पचास हजार रुपए से ऊपर होती है, वो Specified Employees होते हैं। पिछली वीडियो में वो सारी बातें आपको बताई गई थी, तो अगर किसी को कंफ्यूजन है तो आप अपने असाइनमेंट में देख सकते हैं या पिछली वीडियो में जाकर देख सकते हैं, है ना। अब हम और बात कर रहे हैं Sweeper, Gardener, Watchmen और पर्सनल अटेंडेंट। अगर आप चार्टर्ड अकाउंटेंट बन जाते हैं, आपकी कंपनी कहती है कि हम आपको एम्प्लॉय देते हैं, आपके घर की सफाई करेगा, हम आपको एम्प्लॉय देते हैं, आपके घर के बाहर पौधे लगाएगा, फूल लगाएगा, खुशबू आप सूंघिए, सुबह आप बागीचे में बैठिए, बाहर चाय पीजिए और अपना बहुत बढ़िया वहां पर स-, फूल पौधे वगैरह रखे हुए हैं। आपको स-, Watchmen भी हम देंगे, कोई आप आएंगे तो आपको हमने गाड़ी तो दे ही दी है, आप अपने घर पे जाएंगे तो आपको कार से उतर कर गेट खोलना पड़ेगा। गा-, आपका घर इतना छोटा थोड़ी ना, घर भी दिया हमने, तो घर इतना छोटा नहीं दिया है कि घर के बाहर कार लगाओ, घर इतना बड़ा है कि कार घर के अंदर लगाओ। वहां पर बहुत बड़ा गार्डन भी है, सुबह उठकर वहां अखबार पढ़ो, चाय पियो, और वहां पर कार अपने घर के अंदर दो चार कार खड़ी करो। और घर इतना बड़ा है तो Watchmen भी हम आपको देते। तो आप जाइए बाहर, हॉर्न बजाइए, Watchmen आएगा, सैल्यूट मारेगा, दरवाजा खोलेगा, आप अंदर रखिए। कोई भी आएगा तो उससे बातचीत भी करेगा वो, ऐसे अनजान लोगों को घर के अंदर घुसने भी नहीं देगा। तो Watchmen भी मिलेगा आपको, कुक भी मिलेगा, खाना आपके लिए बनाएगा, बीवी से लड़ाई नहीं होगी, बीवी कहे मैं थकी हुई खाना नहीं बना रही, वो खाना बनाकर आपको दे देगा। और अगर आप फीमेल हैं तो भी आपको कोई टेंशन नहीं है, आपका लड़ाई झगड़ा नहीं होगा, आपका पति आपसे नहीं कहेगा कि भाई मुझे ये बना कर दो, ये बना कर दो, आप काम में व्यस्त हैं, तो कुक उसको खाना बना कर दे देगा और आपको भी खाना बना कर देगा। और क्या चाहिए लाइफ में बताओ। ये सारी चीजें आपको मिल रही हैं, तो क्या कुछ टैक्सेबल होगा इसके लिए? बिल्कुल होगा। जितना खर्चा एम्प्लॉयर कर रहा है वो सारा का सारा टैक्सेबल हो जाएगा। समझने की बात क्या है? समझने की बात ये है कि अगर ये Employees आपके रखे हुए हैं तो ये आपकी ऑब्लिगेशन है कि आपने इनको पेमेंट करना है।
तो ये सबके लिए टैक्सेबल है। अगर ये एम्प्लॉयर ने रखे हुए हैं वर्कर्स, ये सर्वेंट एम्प्लॉयर ने रखे हैं, तो ये आपकी ऑब्लिगेशन नहीं है इनकी पेमेंट करना, ये ऑब्लिगेशन एम्प्लॉयर की ही है। तो ये केवल स्पेसिफाइड Employees के लिए टैक्सेबल है। बहुत थोड़ा सा फर्क है। मतलब आपकी जॉब लगी, आपके एम्प्लॉयर ने कहा कुक, आपने कहा मेरे यहाँ है, उन्होंने कहा लो जी उसके पैसे। तो ये कुक आपने रखा था, पैसे दे रहा एम्प्लॉयर, सबके लिए टैक्सेबल है। आपको एम्प्लॉयर ने रखा, उस एम्प्लॉयर ने कहा आपके यहाँ कोई काम करता है, कुक है, क्या नहीं जी बीवी भी काम नहीं करती, मैं तो सुबह उठकर बर्तन भी मांजता हूँ, खाना भी बनाता हूँ। उन्होंने कहा कुक हम देंगे, हाँ भाई कल से रामलाल आएगा। तो उसका मतलब क्या हो गया कि भैया ये पैसा एम्प्लॉयर ने अपने एम्प्लॉय भेजा है, कुक उसने रखा है, Sweeper उसने रखा है, Gardener उसने रखा है, तो ये केवल स्पेसिफाइड Employees के लिए टैक्सेबल। जैसे हमने कार में बात करी थी, कार एम्प्लॉयर की है, स्पेसिफाइड के लिए टैक्सेबल है, कार एम्प्लॉय की है, सबके लिए टैक्सेबल है, क्योंकि एम्प्लॉय की कार है तो एम्प्लॉय की ऑब्लिगेशन है उसके खर्चा पेमेंट करना, और खर्चा दे रहा है एम्प्लॉयर तो सबके लिए टैक्सेबल। समझ में आती है बात? खर्चा कितना, जितना भी एम्प्लॉयर ने पेमेंट करा है। तो ये सारी बातचीत मैंने बता दी। सर्वेंट अगर एंगेज करे एम्प्लॉय ने तो सबके लिए टैक्सेबल है, अगर ये एंगेज करे एम्प्लॉयर ने तो केवल स्पेसिफाइड के लिए टैक्सेबल है, और अगर कोई एम्प्लॉय एम्प्लॉयर को पैसा देता है तो माइनस हो ही जाएगा, और इसमें फैमिली मेंबर को अगर कोई फैसिलिटी दी जा रही है तो भी टैक्सेबल हो जाएगा। नेक्स्ट है gas, electricity and water facility. Gas connection होता है घर पे, सिलेंडर है या पाइपलाइन है, क्या है आपके घर में? Gas सिलेंडर है, पाइपलाइन है? सिलेंडर ही है अभी तक, पुराने जमाने में जी रहे हो, चलो कोई बात नहीं। पाइपलाइन भी है तो सिलेंडर हो सकता है कि गीजर वगैरह Gas सिलेंडर उसके लिए आ जाता हो, या जो भी है, Gas सिलेंडर है, पाइपलाइन है, Water फैसिलिटी, बिल लिए, वो सारी फैसिलिटी एम्प्लॉयर दे रहा है तो जो खर्चा करता है वो टैक्सेबल हो जाएगा। यहाँ पर भी वही है, ये कनेक्शन आपके नाम है तो आपकी ऑब्लिगेशन है, सबके लिए टैक्सेबल है। ये कनेक्शन एम्प्लॉयर के नाम है तो केवल स्पेसिफाइड Employees के लिए टैक्सेबल है। सारी बातचीत वहीं की वहीं बात समझ में आती है, जितना खर्चा होगा उतना टैक्सेबल हो जाएगा। अगर मान लिया एम्प्लॉयर का अपना ही काम है इन चीजों का, एम्प्लॉयर की अपनी Gas एजेंसी है, आप इंडियन Gas एजेंसी में काम करते हैं, उनके पास अपनी ही है, आप एनटीपीसी में काम करते हैं, वो तो बिजली बनाते हैं खुद ही, तो ऐसी सिचुएशन में जो मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट है वो टैक्सेबल होगी। समझ में आती है बात? मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट उसको बनाने का खर्चा। चलिए ठीक है, अब हम आगे बढ़ते हैं। फ्री एजुकेशन फैसिलिटी, जिसे आजकल कहते हैं फ्री एडुकेशन फैसिलिटी। तो educational facility is provided to an employee himself, then value is nil. अगर एम्प्लॉय को कोई, अ, पढ़ाई लिखाई कराई जा रही है, उसके लिए कोई कोर्सेज कराया जा रहा है, तो वो सब फ्री है, क्योंकि वो तो उसके काम धंधे के काम ही आने वाला है।
लेकिन अगर उसके फैमिली मेंबर्स को के लिए उस एम्प्लॉय को या सीधा स्कूल को पेमेंट हो रहा है, अब देखो fee of member of household of employee paid by employer directly to school will be taxable for all types of employee. क्यों होगा भैया ऐसा? क्योंकि अगर एम्प्लॉय है, उसका बच्चा है, तो उसकी ऑब्लिगेशन है एम्प्लॉय के बच्चे की फीस जमा कराने की ऑब्लिगेशन एम्प्लॉय की है, वो पेमेंट एम्प्लॉयर कर रहा है। तो ये वो हो गया second category, obligation of employee paid by employer is taxable for all types of employees. ठीक है, लेकिन अगर एम्प्लॉय ने एजुकेशन का खर्चा किया बच्चों का, बाद में एम्प्लॉयर ने उसको रिम्बर्स किया, तो ऐसी सिचुएशन में भी ये क्या है, वही वाली बात हो गई ना कि भैया एम्प्लॉयर को पैसा मिल रहा है। फिर education facilities provided by employer to children of employee in the educational institute which are owned and maintained by employer. Employer का अपना ही स्कूल है, ना, डीपीएस बहुत बड़ा नाम है, डीपीएस में आप स्कूल में नौकरी करते हैं, टीचर हैं और आपके बच्चे वहाँ पर ही पढ़ते हैं, तो ये एम्प्लॉयर ने अपने एजुकेशन इंस्टीट्यूट में आपको फैसिलिटी दी है आपके फैमिली मेंबर को, या free education is provided in any other institution then the value perquisite will be fees charge by similar institution in the similar locality. मतलब मान लिया डीपीएस स्कूल अपने Employees के बच्चों को या फैमिली मेंबर को पढ़ा रहा है, तो हम देखेंगे कि डीपीएस जैसा और स्कूल जो फीस चार्ज करता है वही फीस टैक्सेबल हो जाए। However, it will be the following tax treatment in case of children of employee. Employee के चिल्ड्रन के लिए कुछ बेनिफिट है, फैमिली मेंबर भाई बहन वगैरह है तो तो ये डिस्काउंट नहीं मिलेगा, एग्जाम्पशन नहीं मिलेगी, बच्चों के लिए मिलेगी। अगर परक्यूजिट की वैल्यू हजार रुपए पर मंथ तक है तो ये फुल्ली एग्जेम्प्ट है, चाहे जितने भी बालक हो। लेकिन अगर ये हजार रुपए पर मंथ से ज्यादा की अमाउंट है तो ये फुल्ली टैक्सेबल है, चाहे कितने भी बच्चे हो। तो मतलब हजार मंथ, हजार रुपए पर मंथ तक कुछ भी टैक्सेबल नहीं है, हजार से ऊपर होती पूरा टैक्सेबल, ठीक है। बच्चों में स्टेप चाइल्ड या एडॉप्टेड चाइल्ड भी आएगा, लेकिन ग्रैंड चिल्ड्रन के लिए कुछ भी एग्जम्पशन नहीं है, वो तो पूरा का पूरा टैक्सेबल है, क्योंकि यहाँ बच्चों की बात हो रही है, ग्रैंड चिल्ड्रन की बात नहीं हो रही। फैमिली मेंबर और कोई है तो भी सारा का सारा टैक्सेबल है, ठीक है। स्कॉलरशिप देते हैं आप तो फिर वो फ्री है, वो टैक्सेबल नहीं है। ट्रेनिंग एक्सपेंसेस भी फ्री है, ट्रेनिंग एक्सपेंसेस फ्री है। बच्चों, कोई एम्प्लॉयर एम्प्लॉय से कुछ पैसा वसूल कर रहा है तो वो हमेशा की तरह माइनस हो जाएगा। Transport facility, Transport facility is provided to employee और his family member, it will be taxable for specified employee. तो जो भी बेनिफिट हो रहा है वो टैक्सेबल हो जाएगा, ठीक है। तो any facility to employ working railway और airline will not be taxable. मान लिया आप रेलवे में ही जॉब करते हैं और वो रेलवे आपको Transport facility दे रहा है तो वो टैक्सेबल नहीं है। आप एयरलाइन में जॉब करते हैं और वो आपको फैसिलिटी दे रहा है तो वो टैक्सेबल नहीं है। तो ये है कुछ हमारी perquisites जो टैक्सेबल होती है स्पेसिफाइड Employees के लिए। आइए क्वेश्चन करते हैं 36, ताकि हम लोगों को सारे कॉन्सेप्ट क्लियर हो पाए कि भाई कैसे कैसे क्या क्या टैक्सेबल होना है। मिस्टर जिनेश हैं, पायलट हैं इंडियन एयरलाइंस में। Basic salary 35,000 per month है, आउट स्टेशन Allowances हैं, rent फ्री एकोमोडेशन मुंबई में है, Electricity है और कुक Gardener Watchmen है, Gas के एक्सपेंसेस हैं, मेडिकल एक्सपेंसेस हैं, ट्रैवलिंग के लिए पास मिले हैं, एजुकेशन फैसिलिटी है। तो देखा आपने बहुत सारी चीजें मिलती हैं, तो टैक्सेबल Salary हमें निकालनी। तो हेडिंग तो मैं आपको डला नहीं रहा हूँ, वो आपको पता ही है, computation of taxable income of mister Jinesh for the assessment year, ये सारी चीजें आप लिख देंगे। मैं सीधा मुद्दे पर आ रहा हूँ। Income फ्रॉम Salary में टैक्सेबल Salary निकाल रहा हूँ, जो है सबसे पहले basic Salary, ठीक है ना। तो basic Salary है 35,000 पर मंथ, तो कितना हो गया 4,20,000। आउट स्टेशन Allowances पांच हजार रुपये पर मंथ, ठीक है। तो याद करो हमने पढ़ा था personal allowance for, uh, employees working in transport company, जिसे हम आउट स्टेशन allowance भी कहते हैं, जो हमारा था, uh, कि ten thousand rupees per month या seventy percent of allowance whichever is less exempt हो जाएगा। क्योंकि ये, अ, Transport कंपनी में काम करता है, इसकी जिंदगी खराब है, कभी इस जगह कभी उस जगह, और अपने फैमिली को भी टाइम नहीं दे पाता। तो आउट स्टेशन allowance या personal allowance for working, uh, employees working in transport company, वो हमने पढ़ा था। आउट स्टेशन allowance वो मिला है इसे पांच हजार रुपये पर मंथ, साठ हजार, इसमें से हम एग्जेम्प्ट करेंगे टेन थाउज़ेंड पर मंथ जो हो जाता है एक लाख बीस हज़ार, टेन थाउज़ेंड इंटू ट्वेल्व, या था सेवेंटी परसेंट ऑफ़ Allowances, तो साठ हज़ार का सत्तर परसेंट कितना हो गया? Forty two thousand, whichever is less, तो फोर्टी टू थाउज़ेंड एग्जेम्प्ट हो जाएगा साठ हज़ार में से और अठारह हज़ार टैक्सेबल हो जाएगा। ठीक है। Rent free accommodation working note में कैलकुलेट कर लेंगे, मैं वर्किंग नोट में लिख देता हूँ, भूल ना जाऊँ, rent फ्री एकोमोडेशन। लेकिन अभी मैं इसलिए नहीं लिख रहा क्योंकि इसके अंदर सारी परक्यूजिट और मॉनेटरी पेमेंट्स आ जाती हैं, आगे बाई चांस कोई दिमाग से निकल जाए और आगे क्वेश्चन में कोई Allowances हुई और ऐड होने से रह गई तो मेरे लिए मुसीबत हो जाएगी। वैसे कोई है नहीं, पढ़ लिया था, फिर भी फॉर द सेफर साइड मैंने वर्किंग नोट में लिख दिया ताकि मैं भूलूं ना कि मुझे rent फ्री एकोमोडेशन की वैल्यूएशन अभी करनी है। ये Specified Employee तो है, पचास हजार से ज्यादा की Salary तो इनकी बैठ रही है, चार लाख बीस हजार है। अगर पचास हजार रुपए Standard Deduction भी मिल गई तो भी तीन सत्तर होगी, तो केवल basic Salary से ही ये Specified Employee बन चुका है। इसलिए मुझे ही टेंशन लेने की जरूरत नहीं है कि जो मैं Allowances जो perquisite देख रहा हूँ वो स्पेसिफाइड के लिए टैक्सेबल होती है नहीं होती, ये चेक करने की जरूरत नहीं है। इस एम्प्लॉय के लिए तो सारी ही परक्यूजिट टैक्सेबल है जो स्पेसिफिकली एग्जाम नहीं है। ठीक है, बात समझ में आती है। Electricity पढ़ा था हमने, जो भी खर्चा होता है, एम्प्लॉयर दे रहा है चार हजार रुपए पर मंथ, तो जो एक्चुअल खर्चा है वो टैक्सेबल हो जाएगा। कुक मिला है, Gardener मिला है, Watchmen मिला है, वन थाउजेंड पर मंथ ईच है, तो कुक वन थाउजेंड पर मंथ कितना हो गया, बारह हजार। और क्या है, Gardener कितना, वन थाउजेंड पर मंथ। और कौन है, Watchmen. Gas एक्सपेंसेस, तो Gas एक्सपेंसेस चार हजार क्वार्टरली है, सोलह हजार, ठीक है। मेडिकल एक्सपेंसेस अठारह हजार, तो क्या पड़ा था मेडिकल एक्सपेंसेस के लिए? कोई गवर्नमेंट हॉस्पिटल है, अपना हॉस्पिटल है तो एग्जेम्प्ट है, यहाँ तो ऐसा कुछ भी नहीं है, तो टैक्सेबल हो जाएगा पूरा एटीन थाउजेंड। ट्रेवलिंग के लिए चार लाख रुपए मिले हैं इन्हें पासिस, है ना। तो हमने पढ़ा था ये फुली टैक्सेबल होते हैं, बट अगर ये रेलवे एयरलाइंस में है तो एग्जेम्प्ट हो जाएंगे, तो ये क्या हो जाएगा, एग्जेम्प्ट। Educational facility है हर बच्चे की पच्चीस सौ रुपए पर मंथ, है ना। हमने कहा था हजार रुपए पर मंथ है तो फ्री है, वरना पूरा ही टैक्सेबल है। तीन बालक हैं इसके, है ना, तो सबकी टैक्सेबल हो जाएगी ना। तीन बच्चे, हर महीने का ढाई हजार, बारह महीने का कितना हो गया, नब्बे हजार, ये भी टैक्सेबल हो गया। तो rent फ्री एकोमोडेशन की बात कर लेते हैं। ये मुंबई में है और rent फ्री एकोमोडेशन के लिए बोला है, मैं घर दिया है। तो हमने क्या पढ़ा था, चालीस लाख से ज्यादा पॉपुलेशन होती है तो क्या लेते हैं, टेन परसेंट। मुंबई की पॉपुलेशन चालीस लाख से ज्यादा, टेन परसेंट ऑफ Salary है ना, monetary salary, all taxable allowances, ये सब लेते हैं। तो इसमें केवल चार बीस और अठारह, चार लाख अड़तीस हजार, तो forty three thousand eight hundred. ये हो गई घर की वैल्यूएशन। टोटल कर लें, कितना आ गया, तो ग्रॉस Salary कितनी आ गई, हम्म, six lakh eighty nine thousand eight hundred, ठीक है। इसमें से पचास हजार की Standard Deduction लेस हो जाएगी, तो कितना हो जाएगा, six lakh thirty nine thousand eight hundred. Question में बोला है टैक्सेबल Salary, तो ये है टैक्सेबल Salary, ठीक है ना। तो ये आंसर आ गया। बताइए किसी को कोई टेंशन है तो इसमें समझ में आता है, तो कंप्लीट हो गया तो आगे बढ़े।
फुली एग्जेम्प्टेड perquisites, ऐसी perquisites जो फुली एग्जेम्प्ट है। आपको मोबाइल मिल जाए, घर पे फोन लगवा दें या मोबाइल दे दें तो ये टैक्सेबल नहीं है, चाहे उसका दो हजार पाँच हजार रुपये महीने का बिल है तो भी फ्री है। आप गवर्नमेंट एम्प्लॉई हैं, इंडिया के बाहर काम करते हैं, सिटीजन ऑफ इंडिया हैं, तो आपकी सारी परक्विजिट माफ है, free free free. Government employee who is a citizen of India working outside India is free, perquisite allowances सब free. High court supreme court जजेस के लिए rent फ्री हाउस फ्री है, कंसेशनल rate पे माल बेचा जाए फ्री है। जिस काम धंधे में आप लगे हैं उसका माल अगर आपको सस्ता मिल रहा है तो कोई एहसान नहीं हो रहा है आपके, ठीक है ना। इंश्योरेंस आपका होता है, ट्रेनिंग का होता है, ये सब फ्री है, सारी चीजें फ्री फ्री फ्री। तो ये सारी चीजें थी। इसके बाद है Retirement बेनिफिट्स। ये है gratuity, pension, leave encashment, retrenchment compensation, voluntary retirement scheme and provident funds. तो एक तरीके से अभी तक हमारा आधा चैप्टर खत्म हो गया है, वैसे तो आधे से ज्यादा हो गया है, 65-70% कंप्लीट हो गया है या 75%, 75% कंप्लीट हो गया। अभी तक के जितने भी क्वेश्चन थे उन क्वेश्चंस में एम्प्लॉय रिटायर नहीं हो रहा था, लेकिन अब जो क्वेश्चंस आएँगे उनमें एम्प्लॉय रिटायर होगा। तो जितना हमने अब तक पढ़ा है वो सब लगेगा लगेगा, प्लस ये चीजें और लगेगी। तो आप पहले उतना कंप्लीट करें अच्छे से, क्योंकि आपसे कुछ भी पूछा जाता है तो आप उसका जवाब नहीं दे पाते हैं। अच्छे से वो सब कंप्लीट करें, उसके शॉर्ट नोट्स बनाएँ, फिर हम नेक्स्ट क्लास से इसको पढ़ना शुरू करेंगे।